एक्स स्क्वायर अपॉन में 36 प्लस का वाई स्क्वायर अपॉन में 160 इक्वल टू 1। सेम क्वेश्चन होने वाला है, इसमें अपने को इंसेनेट्रिसिटी पूछेगा, एक अपने को लेंथ ऑफ वो vertex, length of major axis, length of minor vertexes, vertexes के बारे में पूछेगा, वो इंसेनेट्रिसिटी और लेक्टस रेक्टम के बारे में पूछेगा। ये सब अपने को देखना है। तो यहाँ पे देखिएगा पहला क्वेश्चन है तो इसमें यही पूछा हुआ है। तो यहाँ से पूछने का मीन्स था कि यहाँ पे वो लाइन है वो डिलीट हो चुकी है, लेकिन इसका मीनिंग यही था। ये हमने इसी तरीके के क्वेश्चन हमने एग्जाम्पल में भी सोल्व किए थे, है ना। तो यहाँ से देखिएगा कि फर्स्ट क्वेश्चन में हमें यही करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसमें देखिएगा कि अपने एक्स स्क्वायर के नीचे का 36 है और वाई स्क्वायर का कितना है, 160 है। तो इसमें कौन सा कॉपी यानी कौन सा डिनोमिनेटर पार्ट बड़ा है, एक्स का डिनोमिनेटर पार्ट बड़ा है। That means यहाँ पे जो अपना एक्सिस आएगा वो कौन सा आएगा, एक्स एक्सिस आएगा। ये बात आपको समझ में है, हर क्वेश्चन में यही है, यहाँ तक 1 से लेके 9 तक की यही बातें हैं। तो देखिएगा कि क्या है सॉल्यूशन में, क्या है इसके सॉल्यूशन में, लप्पू सा सॉल्यूशन है भाई इसका जी। तो सॉल्यूशन आया, सॉल्यूशन में देखिएगा कि, कि ये है कि क्या है कि डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर यहाँ से denominator of x square 36 is greater than 2 किसके, वाई स्क्वायर अपॉन में 60 स्क्वायर, then, then अपना देखिएगा कि एक्सिस किसके अलोंग आएगा, तो then देखिएगा कि मेजर एक्सिस किसके अलोंग होगा, अलोंग दी एक्स एक्सिस। जैसे ही एक्स एक्सिस के अलोंग आते ही आपको बात पता हो जानी चाहिए कि इसके वर्टेक्स क्या होंगे, इसके यानी कि इसके वर्टेक्स क्या होंगी, लेंथ ऑफ यानी कि लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस क्या होंगी, लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस क्या होंगी, और इसकी इनसेनेट्रिसिटी क्या आएगी, ये सब आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे बेसिकली देखिएगा कि क्या आएगा। तो यहाँ से जैसे आप देखिएगा कि अपने पास जो इक्वेशन आएगी वो तो आएगी ये ए स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर और बी स्क्वायर इक्वल टू 1, यहाँ से ये। तो ये आते ही यहाँ पे क्या करेंगे, तो भाई अब देखिएगा कि यहाँ से अपने पास जो इक्वेशन है तो ये जनरल अपने पास इक्वेशन होगी, तो we कंपेयर इक्वेशन कौन सी अपने पास, x square six equal to x square plus का वाई स्क्वायर, नीचे कितना है फोर का whole square equal to one. Compare to किसके साथ करेंगे, इसका कंपैरिजन हम कराएंगे, इसका comparison x square a square plus y square upon में b square equal to one. ये तो यहाँ से जैसे आप यहाँ पे लिखोगे तो ए इक्वल टू तो सिक्स आएगा, बी इक्वल टू आपके सामने क्या आएगा, फोर आएगा। यहाँ तक की बात क्लियर है। अब आपको क्या चाहिए, अपने को नीड होगी सी की, ठीक है। तो सी के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ से we need need to foci distance, जो फोकी डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, यानी तो वो है अपने पास सी। सी कितनी आएगी, ये आएगी अपने पास, देखिएगा सी किसके इक्वल होता है, वो होता है ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। तो यहाँ से सी की जो वैल्यू आएगी वो देखिएगा थर्टी यानी सिक्स का होल स्क्वायर माइनस का सिक्सटीन आएगा, और ये कितना आ जाएगा, ये आएगा थर्टी सिक्स माइनस का सिक्सटीन। यहाँ तक क्लियर है आपको? तो देखिएगा कि यहाँ से आपको क्लियर है, तो यहाँ पे आपके सामने आएगा ज़ीरो, यहाँ पे आएगा टू अंडर रूट सी। तो आपके सामने सी की वैल्यू आई है ये, यहाँ तक क्लियर है आपको। तो ये अपने पास देखिएगा कि ए और बी सब कुछ आ चुका है। तो देखिएगा तो यहाँ से क्या आएगा, ए इक्वल टू सिक्स आ गया है, बी इक्वल टू आपको क्या आएगा फोर आ गया है, और सी इक्वल टू कितना है, अंडर रूट में कितना आया, ये ट्वेंटी आया। यहाँ तक क्लियर है। तो अब आपके पास में पता होना चाहिए कि अलोंग दी एक्स एक्सिस कैसे हम एक इलिप्स को डील करते हैं। तो इलिप्स को डील करने का तरीका ये है कि इसके देखिएगा कि वर्टेक्सिस कितने हैं, वर्टेक्सिस क्या आएंगे, फोकी क्या आएगा, पॉइंट कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे इसके। दूसरा पॉइंट अपने पास क्या था, लेंथ ऑफ किसका, लेंथ ऑफ क्या था अपने पास, मेजर एक्सिस, ये लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस, यह एक आएगा अपने पास इंसिनेटरी जिसको हम ई से डिनोट करते हैं, और इसकी वैल्यू क्या आएगी, सी अपॉन में ए आएगी। तीसरी बात अपने पास आएगी लेटक्स रेक्टम, रेक्टम, और इसको हम डिनोट करते हैं एल आर से, जो क्या होगा अपना टू बी स्क्वायर अपॉन में ए। तो यहाँ से अपने पास देखिएगा कि कितने थ्री पॉइंट्स आ चुके हैं और ये अपने पास सही है। तो यहाँ से देखिएगा क्या आएगा, यहाँ पे सी की वैल्यू रखते जाइए और आपके पास सब कुछ आता जाएगा। तो माइनर एक्सिस क्या है, इसके तो कोऑर्डिनेट्स होते हैं अपने प्लस माइनस का सी, और यहाँ से इसके कितने आएंगे, लेंथ आती है अपनी मेजर की आती है टू ए, और इसकी आती है टू बी, और इसकी ये है ही है, यहाँ पे ये है ही, और इसका वर्टेक्स कितना आएगा प्लस माइनस का a comma zero on x axis है तब, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि ए कितना है अपने पास, ए है अपने पास सिक्स, तो प्लस ये आएगा, और यहाँ से देखिएगा कि बी सी कितना है, है ना, फोकी पॉइंट, तो यहाँ से सी कितना है अपने पास प्लस माइनस का अंडर रूट ये ये आएगा, और यहाँ से टू ए, ए की वैल्यू कितनी है अपने पास सिक्स, तो यहाँ पे आएगा ट्वेल्व है। ये क्लियर है आपको। और बी की वैल्यू देखिएगा कि क्या है, फोर है, तो यहाँ से कितना आएगा एट आएगा। और लास्ट वन क्या है अपने पास सी, सी कितना रूट ट्वेंटी अपॉन में ए, ए कितना है सिक्स, और ये आएगा अपने पास ये वाला इंसेनेट्रिसिटी। ये क्लियर है आपको। नेक्स्ट लेक्टस रेक्टम क्या आएगी, रेक्टम का फॉर्मूला देखिएगा कि बी, बी कितना अपने पास फोर होगा, तो फोर का स्क्वायर अपॉन में सिक्स, तो ये कितना आएगा two into sixteen by six. ये क्लियर है यहाँ पे। तो यहाँ से जैसे करोगे तो यहाँ पे कितना आएगा सिक्सटीन बाई थ्री। ये अपने पास क्या आएंगे पांचों के पांचों पॉइंट यहाँ पे आ गए। अब आपको चाहिए कि भाई इसका डायग्राम भी बता दो सर, तो डायग्राम भी हम आपके लिए अवेलेबल करा देंगे। ये इसका डायग्राम होगा, ये डायग्राम होगा तो ये इसके एक्सिस होंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा इसके फोकी पॉइंट्स ये हैं, ये इसका एफ टू है, ये क्या आएगा माइनस का सी कोमा ज़ीरो है, और यहाँ पे क्या है एफ वन है जो कि सी कोमा ज़ीरो है। और यहाँ से देखिएगा कि इसके इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, यहाँ पे बी कोमा ज़ीरो है, यहाँ पे सी माइनस ये, यहाँ तक ये बात क्लियर है। और यहाँ पे क्या कर सकते हो आप, ये क्या हो गए वर्टेक्सिस क्या होंगे माइनस का ए कोमा ज़ीरो है, और यहाँ से क्या हो सकता है ये प्लस आएगा भाई, तो प्लस आएगा तो ये ए कोमा ज़ीरो है और ये कितना है ए कोमा ज़ीरो है। और यहाँ से फोकस से जाने वाली देखिएगा ये लेटस रेक्टम है यहाँ से, और यहाँ पे क्या आएगा ये, ये इसका लेटस रेक्टम एल आर आ गया, ये यहाँ पे एल आर आया, एल आर कितना होता है यहाँ पर, यहाँ पे आएगा टू बी स्क्वेयर अपॉन में ए। आपको जो चाहिए वो ले लो पूरा। और यहाँ से ये देखिएगा कि मैं आपको इसी की ज्योमेट्री बता रहा हूँ। यहाँ से ये इसका क्या होगा, मेजर लेंथ आ गई ये टू ए, ठीक है, ये आ गई आपकी टू ए। और आप यदि माइनर के बारे में डिस्कशन करना चाहोगे, ये आपकी माइनर होगी जो कि क्या आएगी, टू बी आएगी ये। तो इस प्रकार से हमने सिक्स का सिक्स पॉइंट है। और आपको एक चीज़ और भी पूछ सकता है, वो पूछ सकता है कि ये जो अपने पास जो माइनर एक्सिस है उसके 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 जो लाइज करने वाले इसके ऊपर जो पॉइंट्स हैं इसके वो बता दो कोऑर्डिनेट्स। तो यहाँ पे देखिएगा आपको ये भी पूछ सकता है कि क्या पूछ सकता है कि minor axis, minor axis point coordinate on the circle. Circle थोड़ी ना, यहाँ पे तो इलिप्स आ रहा है भाई, इलिप्स। तो उसके पॉइंट्स क्या होंगे, उसके आएंगे जीरो कॉमा प्लस माइनस। देखिएगा ये देखिएगा इसके कोऑर्डिनेट्स हमें पूछ रहा है कौन से के, माइनर के, और माइनस के क्या होंगे, प्लस माइनस का बी आएगा। और वो कहाँ पे है कोऑर्डिनेट्स, ऑन द इलिप्स, जो कि ये किसके ऊपर है, इलिप्स के ऊपर है। समझ में आ गई ये बात है। तो इनको देखिएगा वर्टेक्स ये हैं, इसके कोऑर्डिनेट्स ये हैं। वर्टेक्स हम मेजर एक्सिस के वाले बोलेंगे ना, उनको बोलेंगे जो कि किसके ऊपर लाइज कर रहे हैं, इलिप्स पे लाइज कर रहे हैं, उनको बोलेंगे वर्टेक्स। तो ये आएगा बी, तो इसको बोलेंगे जीरो प्लस माइनस कितना है यहाँ पे, यहाँ पे अपने पास आ सकता है, देखिएगा बी की वैल्यू फोर है ना, तो ये फोर, तो ये आ सकता है। ये एक्स्ट्रा पॉइंट है आपके लिए यदि आप ऑब्जर्व कर पाओ तो।